अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाएगा कि जल्दी करवा चौथ आने वाली है, जिसके लिए विद्या तैयारियाँ भी करती है। वो सब लोगों के लिए शॉपिंग करके आती है और रूही साड़ियाँ देख रही होती है, पर तभी दादी सा वहाँ आ जाती है। विद्या रूही को खाना खिला रही होती है और रूही कहती है कि मैं इतना ही खाऊँगी, लेकिन विद्या उससे कहती है कि तुम्हें भरपेट खाना ही होगा क्योंकि तुम व्रत करने वाली हो और फिर तुम्हें बीच में भूख लगेगी तो तुम व्रत कैसे रखोगे, या तो तुम ढंग से खाना खाओ या फिर व्रत मत रखो। तो रूही फिर से खाना शुरू कर देती है। तभी दादी सब वहाँ आती है और वो विद्या से कहती है कि तुमने घर तो संभाल लिया है लेकिन अपनी जिम्मेदारियाँ नहीं निभाई। तुम सब लोगों के लिए गिफ्ट लेकर आई लेकिन अभिरा के लिए साड़ी क्यों नहीं लाई, उसके लिए सरगी क्यों नहीं बनाई? हम तुम्हारी तरह नहीं है, हम अपनी जिम्मेदारी पूरी निभाएंगे। दादी साहब सब अपनी दोनों बहुओं को साड़ी गिफ्ट करती है और उन्हें सरगी भी देती है, लेकिन साथ में वो अभिरा को भी वहाँ बुलाती है और उसे वो साड़ी देती है जो दादी साहब को उनकी सास ने दी थी। और यह देखकर विद्या और रूही दोनों को बुरा लगता है क्योंकि आज तक वो साड़ी दादीसा ने विद्या को भी नहीं दी थी।